असान तीलापों का दौरा कर रहा हूं मनिपूर की हाल की स्थिति की जानकारी देने दूँ इस प्रेश वार्ता का आयोजन किया गया है 29 अप्रिल को मनिपूर हाई कोट ने मैं कोई जिजक्य वगर कह सकता हूं एक जल्द बाद भैसले के कारण यहां पर जाती है हिंसा और दो ग्रुपों के बीच में हिंसा की सुरुवात हुए विगत छे वर्सों से जब से मनिपूर में भारती जन्ता पार्टी की सरकार आई मनिपूर बंद ब्लोकेड कर्फ्यू और हिंसा से मुक्त हो गया था नरेंद्र मोदी जी के नेत्रूतों में भारती जन्ता पार्टी की मनिपूर सरकार हमारे मुख्य मंत्री जी के नेत्रूतों में इस डबल एंजिन की सरकार ने विकास के सारे पेरामिटर्स में अबूत पूर्व सिद्धिया हासिल की ये छे साल मनिपूर के इत्यास में विकास और सांती के छे साल के रुप में जाने जाते हैं चाहे सेंट्रल इंस्ट्रिटिशन लाना हो चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाना हो बढ़ावा करना हो इंडस्ट्रिल इंवेस्ट्मेंट लाना हो एजुकेशनल इंस्ट्रिटिशन को सुचारू रुट से चला कर मनिपूर को नौर्थीश्ट के एजुकेशन और स्पॉर्ट्स में हग बनाने की बात हो हर क्षेत्र में सांती के कारण मनिपूर विकास के रास्ते पर चल पड़ा है विगत लगबग एक महिने से मनिपूर में हिंसक गड़ा हुई है सबसे पहले तो मैं जिन दुर्भाग्यपूर नागरिकों की हाल की हिंसा में मृतियू है इस सभी के परिवारों के प्रती देश के प्रधानमंत्री जी की और से मेरी और से और भारत सरकार की और से इनके प्रती सम्वेदना प्यक्त करता हूँ जान किसी की भी गई हो देश के नागरिक की जान जाती है तब हम सबको मुझे आपको सभी को दुख होना बहुत स्वाभावी गहा है इस दुख दिन के दौरान मैंने धेर सारे आइधर और साइड के लोगों से मुलाकात की है मैंने इस तीन दिनों में अस्थाई केम्पो का दौरा किया है इस तीन दिनों के अंदर मनिपूर के अलग-अलग हिसों में इमफाल, मोरे, चुराचानपूर, कौंपोक्पी सभी जगे जाकर नागरिकों के प्रतिरीदी मंदल और आहत लोगों से चर्चा करने का प्रयास किया है राज्य के क्याबिनेट मंत्रियों के साथ भी मीटिंग की है महिला संगठवनों के साथ भी दोनों और मेरी मीटिंग होई है मतहिस समुदाय के लगबग बाईस CSO को मैं मिल चुका हूँ इसी प्रकार से कुकी समुदाय के भी 25 से जादा CSO के साथ मिरन प्रोफेसर रिटायड अपसर समाज के सभी वर्गों के साथ सांती लाने के उपायों के लिए और सांती की चर्चा के लिए मेरी बातचीत हुई है अलग अलग ग्यारा पॉलिटिकल पार्टियों के नेताओं के साथ भी मेरी डिटेल चर्चा कि ओलंपियंज और आश्ट्रेख खेलों में खेले ओए खेलाडियों से भी मेरी चर्चा हुई है और सभी पार्टिके चुने हुए प्रतिरिद्यों से भी मेरी चर्चा हुई है दो राहत केम्पों में मैं गया, दोनों राहत केम्प में स्थीती का जाईजा भी लिया है और अलग-अलग स्थर के भारत सरकार्ट और मनिपूर सरकार के अधिकारियों की, सिविल अधिकारियों की और सुरक्साबलों की मीटिंग भी मैंने की हैं। हमने धेर सारे फैसले भी किये हैं जो आज मैं बताना चाहूंगा भारत सरकार विगत एक मैने से चलती हुई हिंसा होने के कारण और हिंसा में किसकी जिम्मेदारी है यह सभी की जांच के लिए हाई कौट के चीप जस्टिस स्तर के रिटायड नियाएधीस का नियाई आयोग घठीद करकर जांच करेगा और यह जांच भारत सरकार की और से कराई जाएगी भारत सरकार मनिपूर के गवर्नर साहिबा की अध्यक्स्ता में एक सांती समिती का गठन करेगी जिसमें सबी का समावेस होगा उद्योपती भी होंगे मनिपूर में अभी घेज dealt सारी एजन्सिया सुरक्षा की दुर्श्टी से काम करी है उनके बीच में बहतर समन्वे के लिए एडवाइजर स्रीकुलदीप सिंग जी जोकी डिटाइड डिजी सीर बीएफ हैं उनकी अध्यक्सता में इंटर एजन्सी युनिफाइड कमांड की व्योस्ता आज से ही हम रचना में लाएंगे जो सभी एजन्सियों के बेटर कॉर्डिनेशन के लिए पक्सपात विहिन कॉर्डिनेशन के लिए इनकी अध्यक्सता में काम होगा जितने भी केस रजिस्टर किये गए हैं इसमें से पांच केस चैनित किये गए हैं और एक केस इन जनर्रल कॉंस्पिरसी का रजिस्टर करकर एक छे केसों की जाच सीबी आई का विशेश्ट दल करेगा जो भारत सरकार के तत्वाधान में किया जाएगा और मैं सभी मनिपूरवाश्यों को विश्वास दिलाना चाहता हूँ किसी भी पक्सपात और भेदभाव के बगए हिंसा के मूल तक जाकर आने वाले सभय में कभी हिंसा नहों इस प्रकार के एक नूट्रल जाच और दोस्यों तो को डंडित करने की कारेवही की जाएगी एक रिलीव एंड रिहबिलिटेशन पैकेज को भी तयार किया गया है जितने भी लोगों का जान गया है वो सभी को पांच लाख रुपिया मनिपूर सरकार की और से और पांच लाख रुपिया भारत सरकार की और से दस लाख रुपिया दिया जाएगा ये राशी डीबीटी के माध्यम से उनके परिवार जनों के सिधे बैंक एकांप में ट्रास्पर की जाएगी जो इंजड हुए हैं उन इजागरस्तों के लिए जिनकी प्रोपर्टी का नुक्सान हुआ है उन लोगों के लिए भी एक रिलीफ एंड रिहेबिलिटिशन पेकेट ताई कर लिया गया है जिसकी डिटेल गोशना कल भारत सरकार के गुरू मंत्राले से हम करेंगे मनिपूर की जनता को चीज वस्तुवों की कमी न हो इसके लिए 30,000 मेट्रिक ट्रन नियत कोटा से एक्ष्ट्रा चावल भारत सरकार ने यहां पर भीजा है वो चावल 15-15,000 मेट्रिक ट्रन के दो महिने तक 15-15,000 मेट्रिक ट्रन भीजा जाएगा गैस पेट्रोल और सबजीयों की भी आपूर्ति की व्योस्ता कर दी गई है सारी चीजे ओन वे हैं और उनके वीतरन के लिए सस्ता अनाज की जो दुकान है इसके अलावे एक अलग से कैम्प खुला जाएगा जहां उनके इलेक्ट्रोनिक रासन कार्ट से भी अनाज मिलेगा और जिनको पर्चेस करकर चाहिए उसको भी मिलेगा महां से सब्जिया भी बाटी जाएगी दवाईया भी बेची जाएगी और पैट्रोल पंप कुछ चैनित कर दिये गए हैं लगबग 15 पैट्रोल पंप जो दिन राज खुले रहेंगे जिससे पैट्रोल की किल्लत यहां पर हो न सके आवाजाही में आप सभी जानते हैं थोड़ी दिक्कत है इसलिए खौन सेंग रेलवे स्टेशन अभी पूरा नहीं बना है मगल लाइन तयार हो गई है तो हमने टेंपरररी प्लेटफॉम बनाने का नेने किया है जो एक ही सब्ता में बन जाएगा तो रेल से भारत के बाकी हिस्सों से मनिपूर की आपूर्ती करने के लिए यह बहुत बड़ी सुवीदा होगी युद्धिस्तर पर एक प्लेटफॉम बनाने की कारेवाही कल से ही सुरू हो गई है मैं असा करता हूं कि 4-5 दिन के अंदर ही हम रेल के माध्यम से यहां आपूर्ती शुरू कर देंगे तो रेल जब आना सुरू होगी तो चीजों की कमी में बहुत सुधार हो जाएगा दोनों और लोग सिप्ट हो गए इसके कारण मेडिकल डॉक्टर की भी असुवीदा विशेश कर उकी भाईयों के ख्षेत्र में हुई है भारत सरकार ने 8 टीमे जिसमें 20 डबल डॉक्टर होंगे, वो डॉक्टरों के साथ उनकी टीमें भी होंगी, वो टीमें वह bağन से रवाना हो चुकी है, पाँच टीम तीन टीम पहुंच चुकी हैं और पाँच टीम में आज साम तक यहां रिपोर्ट कर देगी जो मोरे, चुलाचानपूर और कौमकोख की के एरिया में इक्षित्रों में मेडिकल सुविदाओं का काम करेगी और बाद में इमफाल में भी अगर ये क्राइसिस होती है तो आसाम सरकार के लॉक्टर लाने की भी हमने व्यवस्ता की है कॉम्पिटिटिव एक्जाम और सिक्षा में मनिपूर के विद्यार्थियों को कोई व्यवदान नव हो इसलिए बारत सरकार के सिक्षा विभाग के उच्च अधिकारी आज यहां पहुंच चुके हैं उनका और मनिपूर के सिक्षा विभाग के अधिकारियों का मीटिंग होने के बाद एक कॉंक्रेट प्लान जिसे की बच्चों की पढ़ाई लिखाई बाधीत न हो उसको हम बनाएंगे जिसमें ओनलाइन एक्जिकेशन ओनलाइन एक्जैमिनेशन और डिस्टन्स टीचिंग की भी व्यवस्ता की जाएगी इस सारी व्यवस्ता को हम दो दिन के अंदर एक फाइनल स्वरुप दे देंगे जिसे बच्चों की सिक्षा में और एक्जैमिनेशन में किसी भी प्रकार का व्यवदान न हो कोट में मनिपूर के कुछ सिसों से आने में तकलीफ है हम हाई कोट के साथ चर्चा कर रहे हैं तीन जगे पे वर्चुल माध्यम से एपियर हो सके इस प्रकार की विरस्ता की यह करने जा रहे हैं हम चुडा चांदपूर मोरे और कंपोक्वी में जहां से मनिपूर हाई कोट में सिधी अपनी बहस भी कर सकेंगे और हाई कोट लिब्रल तरिके से उनको जब तक स्थीती नॉर्मल नहीं हो जाती डेट भी दे पाएगी इसे काम करने में काफी सरलता होगी आवाजाही की सरलता से ते लिए ये तीनोक शित्रों से एक अस्थाई हेलिकॉप्टर यादा की व्यवस्ता भी हम करने जा रहे हैं जो सिर्फ 2000 रुपया पर पर सन की रेट से इन लोगों को एरपोर्ट तक छोड़ देगा और इंटर्नल ट्रांस्पोर्टेशन की भी व्यवस्ता हेलिकॉप्टर के माध्यम से हम करेंगे बारत सरकार और मनिपूर सरकार ने हेलिकॉप इस सभी प्रकार की व्यवस्ता सुचारू रूप से चले इसलिए एक जॉइंट सेक्रेटरी तरके भूविभा की अधिकारी मनिपूर में उपस्तित रहेंगे और पांच डायरेक्टर्स तरके अधिकारी भारत सरकार के अलग-अलग मंत्रा लेके यहाँ पर उपस्तित रह पर्मेनेंट सॉलुइशन के लिए हमने म्यानमार और मनिपूर की बॉडर पर पहले ही ट्रायल बेस पर 10 किलोमीटर बाड लगाने का फैंसिंग करने का काम हमने पूरा कर लिया है और 80 किलोमीटर के काम को हमने टेंडरिंग कर चुके हैं और बाकी की बॉडर की हम सर्वे भ परोस के देश से आने वाले लोगों कोई बायोमेट्रिक्स और आई इंप्रेशन लेने का भी काम चालू है जिससे आने वाले दिनों में उक्सावे से यहां पर हिंसान नहों हो मेरी सभी मनिपूर वासियों के से अपील है कि आप टूपिया अफ़ाओं पे ध्यान न दे अफ़ाओं के निरसंग के लिए यहां पर कुछ टोल फ्री नंबर बनाए गए हैं आईधर और साइड से सान्ती बनाए रखे मनिपूर में सान्ती के कारण विगास का एक नया यूग छे साल से चल रहा था कौट के एक फैसले के कारण थोड़ी मिसंडरस्टेंडिंग के कारण यह मनमूटा हुआ है मुझे भरोसा है कि मनिपूर की जन्ता आपसी सद्वाव के साथ चर्चा करकर जल्दी इसका निक्टारा लाएगी जहां तक केंदर सरकाल का सवाल है मैं एक सर्थिती सपष्ट कर देना चाहता हूँ मैं सू गुरूप वालों को भी एक कठोर संदेश देना चाहता हूँ कि सू एग्रिमेंट का किसी भी प्रकार का वायोलेशन किसी भी प्रकार का विचलन बहुत सक्ती से साथ लिया जाएगा और वो समझोते के भंग के रुप में लिया जाएगा तो कुपिया समझोते की सभी सर्तों का कठोरता से आप पालन करिए आज से हम इसको बहुत स्ट्रिक्ली मोनिटर करेंगे और जिन लोगों के पास हथियार है उनसे भी मैं अपिल करना चाहता हूँ कि अपने अपने हथियार पोलिस के सामने सरंडर कर दे कल से पोलिस कॉमबिंग ओप्रेशन करेगी और कॉमबिंग ओप्रेशन करने के बाद जिन के पास से अथियार मिलेंगे उनपर कठोर न्याई धाराय लगाई जाएगी तो मेरा सभी से अपील है कि जिनके पास अथ्यार हैं, वो सभी लोग पुलिस के सामने अपने अथ्यारों को सरंडर करते हैं। मैं सभी सिविल सोसाइटी और्गिनाइजेशन से भी निवेदन करना चाहता हूं कि अफ़ाओं पर ध्यान नदे, समय सांती बनाने का है, समाज के अंदर सद्भावना बढ़ाने का है, और चीज काम के लिए आप लोगों ने और्गिनाजेशन बनाया है, मैं मानता हूं वो क काम यही है, तो आप लोग रूपिया दोनों साइट से सांती बनाने का, चर्चा का और सद्भाव बढ़ाने का महोल बनाए, ऐसी मेरी आप सबसे विनंती है, धन्यवान में